हेलो दोस्तों सुभा सुभा की गुड मॉनिंग जैसिरी राम आज का डेट है 9 सितंबर 2023 करंट अफेर में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है कुमार गोरो सर के करंट अफेर से लिए गए ललन टाप कुष्टियान इसके बाद एक्सप्लानेशन सब कुछ आप लोगों क को अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे सिर्फ 20 मिनट के अंदर तो दोस्तों चले सुरू करते हैं आज के अपने पहले करंट अफेर के कुष्टन को हाल ही में सरकारी स्कूलों में परामपरिक इसलामिक परिधान अबाया पहनने पर किसने परतिबंद लगाया है अबाया जो क ठीक वहां पर उसको परतिबंद लगा दिया गया है तो फ्रांस की राश्पती कों है? इमैनीर, मैकरोन और फ्रांस की राद्धानी क्या है? पेरिजन और किस नदी के किनारी इस्तित है? सीन-दी के किनारी इस्तित है ठीक है? Next Lal backlash question देखते हैं, दुनिया की सबसे ऊचय पुद्ध छेत्र कौन सा है तो यह है सिया चिन ठीक याद रखना नेश्ट देख लेते हैं स्टुडेंट 18 वी राष्ट यह इसकावड और गाइड जंबूरी का आयोजन कहा हुआ है तो यह हुआ है रोहट पाली राजस्थान में कैसे याद रखोगे जंबूरी से जंबूर जंबूरी से राज राजस्थान ऐसे याद करने ना ठीक है नेश्ट देखते हैं परवासी भारतिये सम्मेलन 2023 का आयोजन कहा हुआ है परवासी भारतिये सम्मेलन 2023 का आयोजन इंदावर में हुआ है ठीक और यह पहली बार क्यों मना जाता है क्योंकि 9 जन्वरी 1915 को बस आये थे अब हम सेकेंड प्रसम देखते हैं लल कुरंट फिर का हाल ही में समुद्री परियावरण में ड्रेजिंग गदविधियों पर नजर रखने के लिए मरीन सेंड वाच डेटा प्लेटफॉर्म किसने लांच किया है तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा इसका सह ड्रेजिंग का मतलब क्या है ड्रेजिंग का मतलब है कि जहाज पर निगरानी रखना उस जहाज पर जो समुद्र तल पर कचड़े को या किंचल को साफ करने के लिए लगाए गए है ठीक और इसको कौन लागू किया है यू या नईपी इसका फुलकॉर्म देख लेते हैं इसका हेटकोरटर कहा है केनया नेर्यविवी में इसकी अस्थापना कब हुई थी 5 जून 1972 को और 5 जून को क्या मना जयता है 200 परियावरन दिवस पांच जून को क्या मना जाता है विश्व परियावरन दिवस 2023 का होस्ट कौन था परियावरर का तो ये था कोटे ली आईवर ठीक इसका थीम क्या है Solution of Plastic Pollution थीम क्या है इसकी थीम है Solution of Plastic Solution Next प्रस्थ देखते हैं दोस्तों ललन्ठ आप Question देख लेते हैं HCO 2023 का मेज़बान देश कोन है HCO 2023 का मेज़बान देश कोन है भारत और 2023 में नौवा सदस से देश कोन बना है तो इसका सही जवाब हो जाएगा इरान ठीक है अब देखते हैं और कहां पर किस चीज का मेज़बान हुआ है तो आसियान 2023 का मेज़बान देश कोन है जकारता इंडोनेसिया जकारता ये इंडोनेसिया की राध्धानी है ठीक और G20 2023 का आयोजन कहां हुआ है G20 2023 का आयोजन कहां पर हुआ था तो ये तो आप देखी रहे कहाँ पर हो रहा है भारत में चल रहा है ठीक 9 और 10 सेटमबर को इसकी आखरी बैठक होगी इसके बाद G20 समाथ हो जाएगा ठीक अब देखते हैं G7 का G7 2023 का आयोजन कहा हुआ है G7 जापान में हुआ है इसका आयोजन हुआ है उड़ीसा में 2023 में उड़ीसा में आयोजन हुआ है इसका बिजेता कोन है जर्मनी और उप बिजेता है बेल्जियम ठीक करन्ट अफेर के तीसरी प्रस्ण को देखते हैं हाल ही में किस देश के बैज्यानिकों ने अंडे या सुक्राणू के बिना इस्टेम सेल का परियोग करके मानो भुरूण का विकास किया है जो इसका सही जवाब हो जाएगा इसराइल ने ऐसा किया है जो की अंडाणू और सुक्राणू के बिना ही मानो भुरूण माडल तय करbas Right काम है जो शरीर के किसी भी अंग के निर्मार करने की सक्थी होती है जो सरीर के किसी भी अंग को निर्मार करने की सकती होती है किसमें सकती होती है इस्टिम कोशिका में जो सरीर के किसी भी अंग को निर्मार कर सकता है ठीक है लललन टॉप कुश्चन को देख लेते हैं स्टूडन तीन ग्रैमी अवार्ड जीतने वाले एक मात्र भारती संगीत का कौन है रिकी केज है ठीक है और पहले कौन थे पहले कौन है पहले भारती कौन थे ये थे रभी संकर पहले भारती जिन्हें ग्रैमी अवार्ड मिला था वो कौन थे रभी संकर और अभी 2023 में किसे मिला है तो य पुझए है रिकी केज इन्हें तीन बार संगीत ग्रसुलट गराम की और प्रदान किया गया है Living Heritage University का दर्जा किसके द्वारा प्रदान किया गया है तो ये UNESCO के द्वारा प्रदान किया गया है और किस विश्व विद्याले को प्रदान किया गया है तो ये है विश्व भारती जिसका क्या नाम है सामती निकेतन भी नाम है इसकी अस्थापना कब हुई थी तो इसकी अस्थ में est Tina 80h gpt किस ने बनाया है तो ये ऊपन कि आई नहीं बनाया है kis ने बनाया है और किस न alarm बनाया है बैद बनाया है 现गल ठीक कि अब देखतें लीश WHY लीशा क्या है लीशा यह एक यह AI आधारित और यह कहां पर बनाई गई है यह कहां पर इसका कार कर रही है यह ODISA में कार कर रही है लीजा एक AI आधारि छेत्रिये निउज एंकर है भारत में लीथियम के भंडार कहां मिले हैं भारत में लीथियम के भंडार जम्मू कस्मीर में मिले हैं और लीथियम अगर कमरे के अवस्था में अधातु पूछे तो ब्रोमीन बढ़ा देना, अगर धातु पूछे तो पारा, अधातु पूछे तो ब्रोमीन ठीक है? प्रस्म चार देखते हैं करन्रफेर का, हाल में स्वेंग को दिवालिया घोषित करने वाला बिर्तिस सहर कौन सा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बर्मिंगम, ठीक, ऑप्शन B सही हो जाएगा, इसकी ब्याख्या देख लेते हैं, यह बर्मिंगम बिटेन का सेकंड सबस राष्ट मंदल खेल हुआ है, खेल हुआ था, कॉमन वेल्थ गेम हुआ था, इसका सुभंकर क्या था? पेरीदा बुल, राष्ट मंदल खेल का सुभंकर क्या था? पेरीदा बुल, इसमें फर्ष्ट अस्थान पे कौन था? आउस्टेलिया था, और भारत किस अस्थान पे भारत फोर्च अस्थान पे था जिसमें भारत ने टोटल कुल 61 पदर जी दे थे ठीक है तो 22 राष्ट मंदल खेल कहां वह था पर्मिंगम में और बर्मिंगम अभी खुद को दिवालिया घोसित कर लिया है यह बिटेन का सेकेंड सबसे बड़ा सहर है दोस्तों अब ललन भियान कहां सुरू किया गया है तो यह सुरू किया गया है राजस्थान में राजस्थान में कहां पर सुरू किया गया है तो यह सिरोही माउंट आबू सिरोही में सुरू किया गया था इसका सुवारम किस ने किया था पियम नरेंद मोदी जी ने ठीक है माउंट आबू में क्या है माउंट आब आबु में अरावाली की सबसे उची परवस रिंखला है जिसका क्या नाम है गुरु सिखर अरावाली की सबसे उची चोटी है नेश्ट देखते हैं रणजी ट्राफी 2023 विजेता कौन है सौराष्ट है इसका उप विजेता बंगाल है नीती आयोग के CEO परजन टाइम पर कोन है PVR सुब्रमन्यम और परजन टाइम पर उपाध्यच कोन है सुमन भेरी और इसके अध्यच जो है पियम होते हैं और इसकी अस्थापना कब की गई थी इसकी अस्थापना नीती आयोग के अस्थान पर की गई थी एक जन्वरी 2015 ठीक है ये योजना आयोग के अस्थान पर बनाया गया है नेट्ट परसंद देखते हैं दोस्तों पांचवा करेंट अफेर है ाल ही में हंगरी में आयोजित इंटर नेशनल ओलंपियार्ड इंफॉरमेटिक्स में भारतीय टीम ने कुन सा पतक जीता है तो इसमें भारतीय टीम ने तीन पतक जीता है डीक है इसकी ब्याख्या देख लेता है कि हंग्री में और क्या आयजन हुआ था तो हंग्री में वर्ड अथ्लेटिक्स चैंपियन का आयजन किया गय था बुड़ा पेश्ट में यह हंग्री की राधानी है इसमें नीरत चोपड़ा ने सोणपदक गीता था कितने मीटर दूर भाला 88.17 मीटर दूर भाला फिक के गोल्ड मेडल जीता था अब देखते हैं क्या हो रहा है इस टाइम पर इसमें अभी हो रहा कि किसका आयजन हो रहा है इंटरनेशनल ओलंपियाड फॉर इंफॉर मेटिक्स यह इसमें भारत जो है नो बरसों बाद गोल्ड मेडल जीता है और कि ललन टाप कुष्चन को देख लेते हैं दोस्तों प्रितिजर आर्किटेक्चर पुरसकार जो 1030 किसे मिला है तो इसका सही जौब हो जाएगा डेविड चिपर फिल जेको प्रितिजर ऐसे कुछ आवाज आ रहा है ना मैच कर रहा है प्रितिजर चिपर प्रितिजर चिपर ऐसे याद कर लेना नेर्ष्ट है विच्ट का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म रिधा सिधरुधा प्लेटफॉर्म यह कहां पर कन्नाटे में लगभा डेढ़ किलोमीटर लंबा है इसके पहले कौन था गोरापूर ठीक नेर्ष्ट देख लेते हैं सर्व स्रेष्ट मूल गीत स्रेडी में आजकर अवाड 2023 किसकी को मिला है तो यह नाटू नाटू को मिला है और यह फिल्म कौन थी तिरपल आर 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 ठीक है और साट डाकुमेंटरी फिल्म में किसको मिला है जा वाइट एलिफेंट विस्पर को आजकर अवाड मिला है ब्यास सम्मान 2022 में ब्यास सम्म पर बाइस का ब्यास सम्मान मिला है रसने छे देख ले थे करन्ट फेर का ग्लोबल फिंटेप फेस्ट दोजाते इसमें लीडिंग परसनालिटी आफ्टा इयर से किसे सम्मानित किया गया है तो इसका सह जवाब हो जाएगा अप्सन ए लीडिंग परसनालिटी आफ्टा इयर अधीब एहमत को मिला है इसका आयोजन कहां किया गया था बांबे में किया गया है यहीं पर भारत का पहला UPI ATM भी बनाया गया है जिसका क्या नाम है हिताची मतलब UPI किस ने बनाया है हिताची जो जापान की कमपनी है भारत क संगठन यनपी सी आई ने मिलके बनाया है भारत का पहला UPI ATM ठीक अब देखते हैं कि लीडिंग परसनालिटी आफ दा इयर का पुरसकार किसे मिला है अधीब एहमत को मिला है जो इसका पहला मतलब फरस्ट एंसर सही हो जाएगा और फिंटेक लीडर आफ दा इयर पुरसका अधीब एहमत को मिला है ठीक है इस्टूडें नेक्ष्ट देखते हैं ललन्ट आप कुष्चन देखते हैं कि सरस्वती सम्मान 2022 किसे मिला है सिवसंकरी को मिला है उनके किस ए सेकंडे स्टूडेंट तो सिवसंकरी जी को किस के लिए मिला है सूर्य वंसम के लिए इन्हें 2022 क सरस्वती सम्मान मिला है और सुन्दरेजा आम को जियाई टैग मिला है सुन्दरेजा आम कहां कहा है यंपी रीवा कहा है रीवा एक जिला है वहां का ये सुन्दरेजा आम है जिसे जियाई टैग मिला है बस होली पेंटिंग जो जम्मू कस्मीर की है इसे जियाई टैग मिला ह अब देखते हैं कि World Happiness Report में 2013 में भारत का अस्थान क्या है? 126 और सांती में भारत का क्या अस्थान है? 126 ही अस्थान है 127 में भारत का जेंडर गयब में भारत का अस्थान है 127 और वर्ड हैपिनेस में 126, सांती में भी 126, 127 में जेंडर गयब है और 38 में क्या है भारत का Logistics Performance Index में भारत का स्थान है 38 ठीक करन्ट अफेर के सांधों प्रासन को देखते हैं हाल ही में किस राज्य के काला जीरा चावल को GI tag मिला है काला जीरा चावल कहां का है तो ये है उडीसा का ठीक है जीरा चावल और काला चावल कहां का है जिसे GI tag मिला था तो ये मडीपुर का है ठीक और इसे जो है काला जीरा चावल को चावलों का राजकुमार कहते हैं क्यों कहते हैं क्योंकि इसमें पोसर तक तो बहुत अधिक मात्रा में होता है तीक सलेम साबुदाना इसको जियाइटेग है इसे भी जियाइटेग मिला है यह कहा का है सलेम साबुदाना यह त्मील लानू का कud Liam should not anee itself को देख लेते हैं इसरी जियाइटाब कि देख लेते हैं कि जियाइटेक की अस्थापना किसे एक्ट से हुई थी तो ये हुई थी 1999 एक्ट के तहत और पहली बार किसे दिया गया था तो 2004 में दार्जिलिंग की चाय को दे गई थी दार्जिलिंग की चाय पर्शिम बंगार ठीक इसे कौन देता है इसे देते हैं वारिजिक उद्धोग मंतराल है कितने वर्स के लिए 10 वर् आर्टेमी सेकंड मिसन जो चंद्रमा पर जाने वाली पहली आंतरिश यात्री महिला बनेंगी कौन है क्रिष्टीना कोच जो नासा के द्वारा भेजा जाएगा आर्टेमी सेकंड मिसन उसमें अब की बार महिला को भी भेजा जायागा तो ये पहली आंतरिश महिला यात्री बन जाएंगी जिनका क्या नाम है क्रिष्टेन कोंच और इनके साथ 4 बनुश्य जाएंगे मतलब 4 आदमी जाएंगे ठीक तीन आदमी जाएंगे और ये एक अगेली महिला जाएंगी है अब देखते हैं लीगो बेद इसाला को कहा स्थापित किया गया है लीगो हिंगोली में सापित किया गया है हिंगोली खाँ है तो ये है महाराष्ट में ठीक है अब देखते हैं कि मून के लिए भेजा गया मिसन कौन-कौन सा है तो मून स्नाइपर मिसन ये जागसा जापान का है ये फरवरी में लेंड करेगा लूना 25 जो रूस की कमपनी थी आंतरिश कमपनी रॉस कॉसमास ये मिशन फेल हो गया फिलहा अब देख लेते हैं कि अपने भारत की तरफ से चंद्र मिशन के लिए क्या फेजा गया था तो चंद्रयान थर्ड फेजा गया था इस रोध भारा जो सफलता पूरवक चांद की सा फिर चीन गया है फिर भारत ठिक फिर भारत गया है इसके बाद नेक्ष चला जाएगा अगर सफल हुआ तो भारत का मून सिनाइपर जो की फरओरि में लांचे लैंड करेगा तो पांचमा देश बन जाएगा जापान और इसके बाद एस या में पहला देश है जो अशेया इबिश्व में पहला देश है जो भारत चांद के साउथ पोल पे लेंड किया है, अभी तक कोई भी देश साउथ पोल पे लेंड नहीं करा पाया है, लूना मिसन ये साउथ पोल पे लेंड करने वाला था बट फेल हो गया, नेश्ट को इसन देखते हैं, इस्टूडेंट, न क्या नहीं गती सक्ती विष्व विद्याले, गुजरात का एक विद्याले है, गती सक्ती विष्व विद्याले, इसके पहले चांसलर कौन थे, असुनी बैसनुजी, जो की रेल मंत्री भी है, ठीक है, और गती सक्ती विष्व विद्याले की अस्थापना कहा की गई है, गई थी और समझोता किसके साथ किया गया है तो एयर बस के साथ इसकी समझोता की गई है ठीक है हाल में गुजरात की गति सक्ति विद्याले के किस बैस्विक्स अंसान के साथ समझोता किया गया है तो यह किया गया है एयर बस के द्वारा समझोता किया गया है क्यों किया गया ह इसकी development के लिए ठीक है ललन टाप question को देख लेते हैं student फेमिना Miss India 2023 कौन बनी है नंदनी गुपता ये कहां की है ये है राजस्थान के ये राजस्थान की है और माता दी माता नी पछेडी वस्त्र एक है इसे GI tag मिला है ये कहां का है ये गुजरात का है ठीक है ये कहां का वस्त दाप파कal. ये गुजरात का वस्तर है जल शक्ति मंत्राले द्वारा जल निकायों की पाहली गलना हुई जिन में सबसे एदिक जलासे कहां पे है पश्षिम बंगाल में ठीक है यर कह लेद बार जल निकायों की गलना हुई है जिसमें सबसे एधिक जलासे कहां प्रस्टाव बंगाल में नौवा प्रस्टाव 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 प्रस्ट भाग भंगाली कलेंदर का पहला दिन माना जाता है। इस लिए इस प्रस्ताव को विधान सभा में पारित किया गया है। जल्नताव परसन को देख लेते हैं भाग-एग अब देख लेते हैं। कि भाग एग में भारत के सीमा में या भारत के अंदर कोई भी परिवर्चन किया जाता है तो वो किस अनुषेत के अंतरगत किया जाता है तो अनुच्छे देख में देख लेते हैं क्या कहा गया है कि India that is भारत shall be a union of states तो आपसे पूछ भी लेता है कि भारत के संभिधान में भारत को किस नाम से संभोधित किया गया है तो भारत एक तो भारत नाम से संभोधित किया गया है और एक इंडिया बस हिंदुस्तान या फ भारत का राज्य है या फिर किसी और देश का राज्य है अगर भारत में संभित होना चाहता है तो इसके लिए अनुच्छे 2 फालो किया जाएगा जैसे कि सिक्किम हमारे देश का भाग नहीं था इसको जो है 1975 में भारत में मिलाया गया था अनुच्छे 2 के दाहत ठीक अब अनुच्छे 3 में देखते हैं क्या है इसमें है formation of new states मतलब कि जो भारत के अंदर ही राज्य है उनकी सीमा में उनके नाम में या उनके किसी डिश्टिक के नाम में या फिर उनकी किसी नहर नदी इसमें कुछ परिवर्तन करना होता है किसी दूसरे राज्य की सीमा को अगर कि अगर किसी दूसरे राज्य में मिलाना होता है तो इसके लिए अनुच्छे 3 लागु किया जाता है ठीक है अब देखते हैं student प्रस्न चलने का अधिकार लागू करने वाला राज्य चलने का अधिकार लागू करने वाला राज्य कोन है ये राजस्थान है और स्वास्त भिल भी लागू करने वाला राज्य कोन है राजस्थान स्वास्त भिल भी लागू करने वाला राज्य राजस्थ है दूसरा सहर हो गया है एहमदाबाद और पहला सहर कुन था तो पहला सहर था सूरत ठीक ये कब समलित हुआ था एटीसी लागू किया था तो 2019 में लागू किया था एटीसी का फुल फॉर्म क्या होता है इमीशन ट्रेड स्कीम मतलब उस सर्जन व्यापार योजना इसका क्यातार पर होता है कि परदूसर कम करना ठीक एटीस लागू करने वाला पहला राज़ी कुन था पहला सहर कुन था ये सूरत था कब लागू किया था तो 2019 में और दूसरा कुन लागू किया है 2023 में एहमदाब 4'00R लटन टाप कुष्टन देख लेते हैं सूर्ट जूलन एपल 2020 का क्यात क्याइब कोन है यह है CS 171 और ऑविजेन गुझता है इसमें कि की सिपके की समी बाद ईपल्ट कंपी समी को मिला है और ऑउर्पल कप की सिपके की सिपके औरेंज काइब की सिपकी है सुबन गिल को अब कुछ देख लेते हैं कि जो आपरेशन चलाए गए थे भारत में भी फिलहाल जल्द बाजी मतलब जल्द में किसी ना किसी देश के परती जैसे आपरेशन दोस्त कहां चलाए गया था वहाँ पर भुकाम पाया था तुर्की और सीरिया में चलाए गया था आपरेशन करू देवी सक्ति ये अफगानिस्तान में भारतियों को बाहर निकालने के लिए आप्रेशन देवी सक्ति चलाए गया था अब देखते हैं आज का लाश्ट प्रस्न मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 की बिजेता कोन है ये है प्रबींडा अंजना और ये कहा की है ये राजस्थान की ह मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 कोन बनी है प्रबींडा अंजना जो की राजस्थान से है दोस्तों अगर भी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें कमेंट करें दोस्तों के साथ सेयर करें और सपोर्ट बनाया रखें चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लें आज जो है हिंदी का और इसके बाद हिस्टरी का बहुत ही अच्छे से फर्स्ट टॉपिक शुरू करेंगे जिसकी प्रैक्टिस बिल्कूल जीरो से सिखर तक जाएगी ठीक है तो चलते हैं स्टूजेंट मिलते हैं बात में जैहिंद जै भारत